हेलो स्टूडेंट्स, तो आज की इस वीडियो में यानी कि इस क्लास में हम बात करेंगे Illustration no 16 से लेके Illustration no 21 तक। थोड़ा लंबा वीडियो है ये भी, ठीक है ना, 30 मिनट से ज़्यादा होने वाला है, तो ध्यान से और थोड़ा सा सब्र रखिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम बताने जा रहे हैं बहुत ही ज़्यादा important topic treatment of goodwill. इससे पहले आपने Goodwill का वैल्यूएशन सीख लिया कि Goodwill को किस तरह से कैलकुलेट किया जाता है, तो अब हमें सीखना होगा कैलकुलेट हुए Goodwill को जब एक Partner एडमिट होता है on the time of admission of partner किस तरह से एडजस्ट किया जाता है। That means हमें पढ़ना है ट्रीटमेंट करना Goodwill का अलग-अलग केस में। कई सारे केस है, बेसिकली 5 केस होते हैं, ठीक है ना। वो केस कौन-कौन से विद एग्जांपल समझिएगा तो जल्दी समझ में आ जाएगा। NCERT book का सॉल्यूशन है, NCERT book में सॉल्यूशन ऑलरेडी गिवन है, लेकिन मैं आज कुछ आपको कुछ NCERT book के सॉल्यूशन से हट के ईजी सॉल्यूशन प्रोवाइड करने जा रहा हूँ, ठीक है। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर 16 से। 16 है हमारा, Sunil and Dilip are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio five is to three. Sachin admit हो रहा है बिजनेस में for 1/5 share of profit. He is to bring in 20,000 as capital and 4,000 as his share of goodwill. एक बिजनेस में जब भी कोई नया Partner आता है तो स-, सबसे पहला वो अपना लेके आएगा शेयर ऑफ कैपिटल, ठीक है ना, जो कि उसके कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफर करते हैं। दूसरा लेके आता है share of goodwill, share of goodwill जो कि ट्रांसफर होता है कहाँ पर ट्रांसफर होता है Goodwill premium for goodwill account में, और ये डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है ओल्ड Partner की सेक्रीफाइसिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में। इसका मतलब होता है कि यहाँ पर Goodwill को एडजस्ट करने के लिए हमें ज़रूरत है सेक्रीफाइसिंग रेशियो। किसी भी क्वेश्चन में सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालिए, उसके बाद ही Goodwill का एडजस्टमेंट होगा। कैसे होगा अभी बताता हूँ। Give the necessary general entries when amount of goodwill is retain in the business. जब जो Goodwill का पैसा आ रहा है 4,000 पूरा का पूरा बिजनेस में रहेगा। When the amount of goodwill is fully withdrawn, जब सारा का सारा पैसा जिसको ट्रांसफर किया गया, मतलब सेक्रीफाइसिंग Partner दिलीप और सुनील, वो विड्रॉ कर ले रहे हैं, या फिर जब 50% विड्रॉ होता, तीन केस में एंट्री करेंगे। तो सबसे पहले हमें पता करना पड़ेगा यहाँ पर कि जब Partner पैसा लेके आता है तो उसकी एंट्री करेंगे। जब भी कोई Partner अमाउंट लेके आता है तो सिंपल सी एंट्री होती है, that is first entry हमारी होगी, Partner पैसा लेके आ रहा है ना तो कैश फॉर्म में लेके आ रहा है, तो हमें एंट्री क्या करेंगे कैश की, क्योंकि कैश आ रहा है, या फिर आप बैंक भी कर सकते हैं, डजेंट मैटर। तो हम नॉर्मली मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर किसकी एंट्री, कैश की, कैश अकाउंट डेबिट। आप कैश की जगह यहाँ पर क्या लिख सकते हैं, बैंक अकाउंट भी लिख सकते हैं, डजेंट मैटर, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कैश अकाउंट डेबिट कितना पैसा आ रहा है 20 और 4, लेकिन किस रूप में आ रहा है वो लिखना है 2। आ कौन रहा है सचिन, तो एंट्री करेंगे हम पहला कैपिटल जो सचिन के कैपिटल का सचिन capital account. Amount capital कितना है, 20,000। साथ ही साथ लिखे रहा है Goodwill का अमाउंट, जो Goodwill का अमाउंट होता है उसको सिंपली लिखा जाता है प्रीमियम फॉर Goodwill. जब भी Goodwill का अमाउंट कैश होता है तो प्रीमियम लिखा जाता है, premium for Goodwill, right. Account कितना अमाउंट है इसका, 4,000, यानी कि टोटल अमाउंट कितना लेके आ रहा है, 24,000। ओके, अब इसका नरेशन लिखना है। नरेशन क्या लिखेंगे, सिंपल नरेशन है, the amount of capital and Goodwill brought by Sachin. Sachin अपना जो कैपिटल है और Goodwill वो लेके आ रहा है। इसके जस्ट बाद जो एंट्री करेंगे, जो प्रीमियम फॉर Goodwill जो लेके आया, एक्चुअल में ये बिजनेस में रहेगा, ये मिलेगा पार्टनर्स को। कौन से पार्टनर, ओल्ड पार्टनर जिसने सेक्रीफाइस किया, तो सेक्रीफाइसिंग रेशो चाहिए। अगर क्वेश्चन में कहीं पर भी जो पार्टनर नया आ रहा है उसको आप उसके शेयर से रिलेटेड कोई भी कंडीशन नहीं दे रखा है, इस केस में जो ओल्ड रेशियो होता है वही ओल्ड रेशियो हमारा क्या होता है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो होता है, क्योंकि you have to save your time, आपको टाइम बचाना है, तो आपको ये नहीं बार बार सेक्रीफाइसिंग रेशियो कैलकुलेट ध्यान में रखिएगा। कोई कंडीशन है इक्वली वगैरह कुछ दे रखा नहीं दे रखा है, जब नहीं दे रखा है तो ओल्ड रेशियो ही हमारा सेक्रीफाइसिंग रेशियो, यानी कि हमारा रेशियो होगा फाइव इज टू थ्री। इसका मतलब ये हुआ जो 4000 जो पैसा लेके आ रहा है वो हमें सुनील और दलीप में बांटना है 5 और 3 में। 5 और 3 में डिस्ट्रीब्यूट करो 4000 को, तो 4000 मल्टीप्लाई बाई फाइव बाई एट और थ्री बाई एट, तो एट फाइव ज़ा फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, ये मिलेगा हमें किसको, सुनील को, और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन हंड्रेड मिलेगा किसको, दलीप को, राइट। एंट्री करेंगे, एंट्री कैसे करेंगे वो देखिए। एंट्री करने का इसकी दूसरी एंट्री है simple entry, that is premium for Goodwill account debit to किसको मिलेगा, Sunil capital account, Sunil capital account Sunil को मिलेगा 2500, और कौन है next, that is Dalip, Dalip capital account कितना है, 1500। हो गया। अब इसका नरेशन लिखेंगे, नरेशन लिखेंगे Goodwill credited to sacrificing partners capital account, right. ये हो गया, पहला केस कंप्लीट हो गया। अब यहीं पर हमसे दूसरा केस कह रहा है when the amount of Goodwill is fully withdrawn, तब क्या होता है, पार्टनर विड्रॉ कर रहे हैं। विड्रॉ जब किया जाता है ना सेकंड केस में, पहली एंट्री और दूसरी एंट्री तो सेम होती है, तो हमें केवल तीसरी एंट्री अलग करनी पड़ेगी। तीसरी एंट्री क्योंकि पार्टनर एक के अकाउंट में ये तो इनका टोटल डाल दीजिए यहाँ पर कितना हो जाएगा, दैट इज 4000। पार्टनर्स के अकाउंट में अमाउंट ट्रांसफर हुआ है, और जब ट्रांसफर हुआ है इसका मतलब होता है अब वो विड्रॉ करने की एंट्री हमें अलग तरीके से करनी पड़ेगी। तो कैसे देखिए, जब अमाउंट फुल्ली विड्रॉन होता है तो इस केस में पहले एंट्री और सेकेंड एंट्री तो हमारी सेम होती है, यानी कि जो फर्स्ट एंट्री सेम है जैसे पहले किया था, सेकेंड एंट्री सेम है, ठीक है। यहाँ पर खाली थर्ड एंट्री हमारी क्या हो जाएगी, चेंज होगी। पैसा विड्रॉ करने की, कितना विड्रॉ करेंगे, सुनील विड्रॉ करेगा 2500 और दलीप विड्रॉ करेगा 1500, 1500। तो एंट्री करेंगे विड्रॉ की, that is Sunil's capital account debit, ये कितना विड्रॉ कर रहा है 2500, और दलीप कैपिटल अकाउंट कितना कर रहा है, दैट इज़ 1500। टोटल अमाउंट जब विड्रॉ होता है तो पैसा कहाँ से निकलता है, बैंक से, तो एंट्री कर देंगे to bank account. Total amount withdraw कर लिया, 4000 के अकाउंट में गया, सारा विड्रॉ हो गया। तो नेशनल लिखो अमाउंट ऑफ goodwill विड्रॉन, ये विड्रॉ कर लिया, राइट, ये हो गया। अब इसी का थर्ड केस होता है व्हेन 50%, यानी कि फर्स्ट यहाँ पर पूरा का पूरा अमाउंट, अब इसका 50% अगर विड्रॉ करते हैं तो केवल 50% की एंट्री करेंगे। इसका मतलब यहाँ पर भी फर्स्ट एंट्री सेम जैसा करते थे, सेकेंड एंट्री भी सेम जैसा किया था, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर थर्ड एंट्री जो हमारी केवल चेंज होगी, वो थर्ड एंट्री क्या होगी, थर्ड एंट्री होगी सेम जैसा किया था यहाँ पर, लेकिन अमाउंट आधा आधा हो जाएगा। दैट इज एंट्री करो आप सुनील्स कैपिटल अकाउंट डेबिट और ये हो जाएगा दलीप्स कैपिटल अकाउंट डेबिट। तो 25 का आधा कितना होता है, 2500 का आधा यहाँ पर हो जाता है, दैट इज़ 1250, 1250, और 1500 का आधा होता है 750, ये हो गया 750 टू बैंक अकाउंट। 50% किया तो 50% ही बैंक में डालेंगे तो कितना होगा, जीरो जीरो नौ और एक दस, इधर हो गया कितना दो, चार हज़ार का आधा दो हज़ार। तो लिखेंगे 50% ऑफ goodwill withdrawn, 50% goodwill क्या हो गया, विड्रॉन कर लिया। ये हमारा पहला केस कंप्लीट हो गया, राइट। अब नेक्स्ट केस में आते हैं, नेक्स्ट Illustration पे। Illustration no 17, इस क्वेश्चन में क्या अंतर है वो देखना। इस क्वेश्चन में अंतर ये है कि हमारे पास ओल्ड रेशियो के साथ साथ न्यू रेशियो भी गिवन है। जब न्यू रेशियो दोनों गिवन है तो यहाँ से ओल्ड माइनस न्यू करके हमें निकालना है सेक्रीफाइसिंग रेशियो, ठीक है। चलो क्वेश्चन देख लेते हैं। Vijay and Sanjay are partners in a firm sharing profit and losses in the ratio three to two. दो पार्टनर है, विजय है और संजय है। उन्होंने डिसाइड किया अजय को एज ए न्यू पार्टनर लेंगे, उसका शेयर होगा वन बाई फोर्थ, जिसके लिए अजय ब्रिंग करेगा thirty thousand for capital and request amount of premium cash. Goodwill of the firm value twenty thousand, twenty thousand goodwill है, goodwill में से वो अपना शेयर निकाल के लेके आएगा, ठीक है ना। जो भी उसका आ जाएगा बनता है one by fourth. The new profit sharing ratio given है, विजय और संजय ने अपने अमाउंट ऑफ Goodwill को तुरंत विड्रॉ कर लिया, हमें एंट्री करनी है, लेकिन एंट्री तभी कर पाएंगे जब हमारे पास सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा और Goodwill होगा। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, थोड़ा सा वर्किंग नोट करना है। वर्किंग नोट करने के लिए हम मैं अलग से एक पेज लेता हूँ यहाँ पर, और यहाँ पर करते हैं हम वर्किंग नोट। और वर्किंग नोट आपको क्लियरली क्वेश्चन में शो करना है। सबसे पहले हमें निकालना है कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो, क्या निकालना है, सेक्रीफाइसिंग रेशियो। सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकालेंगे किस किस का, विजय का और संजय का। तो विजय का कितना आ जाएगा, विजय का आएगा सेक्रीफाइसिंग रेशियो इक्वल टू होता है old ratio minus new ratio. Old ratio Vijay का कितना है, three by five, three by five, और न्यू कितना है टू बाई फोर। कैलकुलेट करेंगे यहाँ से, ये हो गया फाइव और फोर कितना हो जाएगा एलसीएम ट्वेंटी, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व माइनस फाइव टू ज़ा टेन, दैट इज ये हो जाएगा twelve by twenty, two by twenty, right. और उसी तरह निकालेंगे हम किसका, संजय का। संजय का सेक्रीफाइसिंग रेशियो कितना आएगा, इसका सेक्रीफाइसिंग रेशियो होगा ओल्ड है इसका टू बाई फाइव और न्यू है इसका वन बाई फोर। निकालेंगे एलसीएम फाइव फोर टू ज़ा एट, फाइव वन ज़ा five, that is two by three. इसका मतलब यहाँ पर जो सेक्रीफाइसिंग रेशियो आ रहा है वो हो रहा है टू इस टू थ्री। कितना आ रहा है, टू इस टू थ्री, दो और तीन का रेशियो बन रहा है। यानी कि जो भी Goodwill अमाउंट होगा वो टू एस थ्री में बांटना है। यहाँ पर अब निकालेंगे किसका, हम निकालेंगे अजय का Goodwill, that is Ajay Goodwill. Ajay का Goodwill कितना होगा, अजय का Goodwill होगा total Goodwill, total Goodwill is twenty thousand, ठीक है ना। ट्वेंटी थाउजेंड में अजय को ब्रिंग करना है वन बाई फोर, उसका भी जो भी शेयर होगा, ठीक है। तो वन बाई फोर यानी कितना हो जाएगा फाइव थाउजेंड। फाइव थाउजेंड किसको किसको मिलेगा, विजय को मिलेगा और संजय को मिलेगा। विजय और संजय को टू और थ्री के रेशियो बांटेंगे तो फाइव थाउजेंड में विजय को मिलेगा कितना टू थाउजेंड और संजय को मिलेगा कितना थ्री थाउजेंड, राइट। अब इसी से रिलेटेड आपको एंट्री करनी है। एंट्री कैसे करेंगे, एंट्री के लिए वही जनरल एंट्री वाले बॉक्स में आना होगा। तो सबसे पहले एंट्री होगी अमाउंट ब्रिंग करने की। अमाउंट ब्रिंग करने की एंट्री होती है हमारी cash account debit to Ajay capital account, जो भी उसका अमाउंट ऑफ कैपिटल है, अमाउंट ऑफ कैपिटल कितना लेके आ रहा है वो थर्टी थाउजेंड टू जो Goodwill का अमाउंट है जो कैश लेके आ रहा है that is premium for Goodwill. Goodwill का जो लेके आ रहा है, Goodwill का कितना अमाउंट लेके आ रहा है वो cash, that is five thousand. Five thousand की एंट्री कर देंगे यहाँ पर, ये हो गया फाइव थाउजेंड। देन टोटल अमाउंट कितना लेके आ रहा है वो थर्टी फाइव थाउजेंड। तो लिखेंगे amount for capital and Goodwill, ठीक है, ब्राउट बाय अजय। अजय जो है ब्राउट कर रहा है, लेके आ रहा है, राइट। इतना हो गया। अब जब सब कुछ लेके आ रहा है, अब ये जो Goodwill का अमाउंट है वो किसको मिलेगा, सेक्रीफाइसिंग Partner को, इन सेक्रीफाइसिंग रेशियो। सेक्रीफाइसिंग रेशियो हमने निकाल लिया, टू थ्री डिस्ट्रीब्यूट भी कर दिया, कितना आया टू थाउजेंड और थ्री थाउजेंड दोनों को दीजिए, किसको, दैट इज विजय और संजय को। एंट्री कैसे किया जाता है, एंट्री किया जाता है इसकी Premium for goodwill account debit, कितना है premium for goodwill? 5000। To किसको मिलेगा? To Vijay capital account, Vijay को मिल रहा है 2000। To Sanjay capital account, Sanjay capital account कितना हो रहा है? 3000। ये हो गया, that is goodwill credited to sacrificing partners capital account, ठीक है, ये एंट्री हो गई। अब ये एंट्री अगर होती है तो इसके जस्ट बाद इसमें कहा जा रहा है कि पार्टनरों ने अपना अमाउंट विड्रॉ कर लिया, तो विड्रॉ करने की एंट्री करेंगे। तो फुल्ली विड्रॉ किया तो विड्रॉ करने की सिंपल एंट्री है, इसके अकाउंट में क्रेडिट हुआ तो विड्रॉ करने के अपोजिट एंट्री करो, डेबिट करो, that is Vijay capital account debit कितना हो जाएगा? 2000। नेक्स्ट है संजय कैपिटल अकाउंट डेबिट कितना हो जाएगा? थ्री थाउजेंड टू। एंट्री क्या करेंगे? विड्रॉ किया जाता है बैंक से पैसा निकलेगा to bank account, total amount कितना हो जाएगा? 5000। नेक्स्ट लिखो अमाउंट ऑफ goodwill विड्रॉन, दोनों ने अमाउंट ऑफ goodwill क्या कर लिया? विड्रॉन कर लिया, राइट। ये आपकी नॉर्मल एंट्री होती है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट Illustration में। तो Illustration नंबर जो 18 है वो उसका केस क्या है, सारे तो ट्रीटमेंट goodwill है, लेकिन यहाँ पर कह रहा है कि when goodwill already exist in the book, अगर बुक में ऑलरेडी पुराना goodwill दे रखा है तो ध्यान में रखिएगा, अगर बुक में ऑलरेडी पुराना goodwill दे रखा है तो on the time of admission of partner, जब पार्टनर पैसा विड्रॉ कर लेके आ रहा है, सॉरी लेके आ रहा है, उस टाइम पुराने goodwill को पहले राइट ऑफ कर दिया जाएगा। और राइट ऑफ करने की एंट्री होती है वो partners capital account debit to goodwill account, वो भी ओल्ड पार्टनर्स, क्योंकि पुराना goodwill है तो ओल्ड पार्टनर्स के राइट ऑफ कर दिया जाएगा, ओल्ड पार्टनर को डेबिट और goodwill को क्रेडिट कर दिया जाएगा, क्योंकि goodwill एक इंटेंजिबल एसेट से नॉर्मल इसका नेचर होता है डेबिट होना, रिटर्न अप में उसको क्रेडिट कर दिया जाता है, राइट। कैसे करेंगे, तो जब यहाँ पर दे रखा है question, Srikanth and Raman are partners in the firm sharing profit the ratio, ये रेशियो दे रखा है थ्री टू टू का, they decide to admit Venkat, Venkat को एडमिट कर रहा है वन बाई थर्ड शेयर से ऑफ द प्रॉफिट का। Venkat bring 30,000 for his share of goodwill and also promises to bring in necessary amount of share of goodwill. साथ ही साथ वो ये कह रहा है जो भी मेरा शेयर ऑफ goodwill आएगा वो भी मैं लेके आऊँगा, ठीक है। On the date of admission, admission के टाइम जो बिजनेस का goodwill है 24,000, यानी कि 24,000 में का वन बाई थर्ड वो लेके आएगा, तो 24,000 का वन बाई थर्ड लाने का उसने प्रॉमिस किया है, यानी कितना पैसा लेके आना पड़ेगा उसको, 8,000, राइट, यानी कि 30 प्लस 8,000 वो लेके आ रहा है। आगे क्या कहा जा रहा है, नेक्स्ट है And the goodwill account already appears, goodwill में ऑलरेडी Goodwill अपीयर कर रहा है बुक में, दैट इज 12,000। इस 12,000 को राइट अप कर देंगे, दैट इज ओल्ड Goodwill है। Venkat brings in necessary amount for the share of goodwill and agree, वो सारा लेके आता है और आपको क्या करना है, एग्जिस्टिंग Goodwill को राइट अप करना है। एक होता है रेज करना, जब रेज होता है तो हम क्या करते हैं, Partner के अकाउंट में इस Goodwill को ट्रांसफर किया दिया जाता है, goodwill account debit to partners capital account हो जाता है, राइट। लेकिन यहाँ पर Goodwill को रिटर्न अप करने के लिए कहा जा रहा है क्योंकि ओल्ड Goodwill है, तो रिटर्न अप करने की पहले एंट्री करेंगे यहाँ पर। तो फर्स्ट एंट्री क्या करेंगे, Goodwill रिटर्न अप। तो एंट्री क्या करेंगे, 12,000 है, 12,000 को पुराने रेशो में 3 और 2 में बांटेंगे, तो 12,000 को 3 एंड 2 में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, ये हो जाएगा थ्री बाई फाइव एंड ये हो जाएगा टू बाई फाइव। तो कितना कितना आ रहा है वो देखिए, दैट इज फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, थ्री ज़ा सेवेंटी टू हंड्रेड और ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट हंड्रेड, यानी कि 7200 और 4800 रुपये आ जा रहा है। तो यहाँ पर एंट्री करेंगे श्रीकांत कैपिटल अकाउंट डेबिट, श्रीकांत के कैपिटल अकाउंट में कितना डालना है, 7,200 और Raman capital account, Raman's capital account, यहाँ पर कितना आ जाएगा, द अमाउंट ऑफ Goodwill इसको जा रहा है 4800 टू Goodwill अकाउंट, राइट। कितना Goodwill हो गया टोटल, 12,000। अब इसका नरेशन लिखो, नरेशन सिंपल होता है, that is old goodwill return off, ठीक है ना, ये रिटर्न ऑफ कर दिया, राइट। अब इसके जस्ट बाद वही सेम एंट्री करेंगे जो हम पहले कर रहे हैं, जब Partner आ रहा है पैसा लेके, Partner कितना पैसा लेके आ रहा है, 30,000 फॉर कैपिटल और 8,000 फॉर Goodwill। तो एंट्री करो, that is cash account debit to Venkat's capital account, capital account में जाएगा 30,000 to premium for goodwill, premium for goodwill, ठीक है। कितना हो गया good premium for goodwill, that is 8,000। Total amount कितना आ रहा है, 38,000। तो लिखेंगे amount of capital and goodwill brought by वेंकट, ठीक है, राइट। अब वेंकट ने ब्रॉड कर लिया, अब 8000 किसको मिलेगा, पुराने Partner को मिलेगा according to their, uh, sacrificing ratio. इस कंडीशन में न्यू Partner का जो शेयर मिला कोई कंडीशन गिवन नहीं है, इसका मतलब सेक्रीफाइसिंग रेशियो कितना थ्री टू टू, यानी कि जो भी अमाउंट हमारा Goodwill का 8000 वो श्रीकांत और रमन में बढ़ जाएगा 3 एंड 2 की रेशियो में, that means three by five और टू बाई फाइव। तो कितना कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा फाइव वन जा फाइव, फाइव सिक्स थर्टी, यानी कि सिक्सटीन थ्री कितना होगा 4800 और सिक्सटीन टू ज़ा थर्टी टू हंड्रेड, ठीक है। That means Shrikant के अकाउंट में फोर-, 4800 और रमन के अकाउंट में 3200 ट्रांसफ़र किया जाएगा। तो एंट्री करेंगे ट्रांसफ़र करने की, that is premium for goodwill account debit, कितना है premium for goodwill 8000 to Shrikant capital account. Shrikant capital account कितना आ जा रहा है 4800 to Raman capital account. Raman के कैपिटल अकाउंट में कितना जा रहा है 3200। तो ये हो गया share of goodwill credited to sacrificing partners account, ठीक है, सेक्रीफाइस Partner के अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया, राइट। ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट होता है। अब बात, बात करते हैं 19 की। नाउ Illustration no 19 बेस्ड है केस पे कि जब अकाउंट में कोई भी Goodwill एग्जिस्ट ना हो, साथ ही साथ जो न्यू Partner भी कोई भी Goodwill का amount in the form of cash नहीं ला रहा है, उस केस में क्या किया जाएगा ना, उस केस में अगर क्वेश्चन में एक वर्ड लिखा हुआ है that is goodwill account is to be raised in full value at full value, कि बुक में जो है Goodwill की वैल्यू 100% लिखनी है, तो उस केस में हम किया जाता है कि जो भी Goodwill का अमाउंट न्यू कैलकुलेट हो रखा है उसको ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में उनके ओल्ड रेशियो में ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। ऐसे में नए Partner का जो शेयर ऑफ Goodwill होता है वो भी ओल्ड Partner के अकाउंट में ऑलरेडी ट्रांसफ़र हो जाता है, क्योंकि अमाउंट केवल ओल्ड Partner को मिलेगा, न्यू Partner को नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर अलग से हमें करंट अकाउंट वाली कोई एंट्री करने की जरूरत नहीं है कि क्वेश्चन में डायरेक्ट कंडीशन दे रखा है कि Goodwill अकाउंट को फुल वैल्यू पे रेज करना है। तो एंट्री कैसे करेंगे, सबसे पहले एंट्री होगी जो अमाउंट वो लेके आ रहा है as a new partner, that is thirty था, कितना अमाउंट लेके आ रहा है sixteen thousand for his capital. Okay, तो यहाँ पर, अ, जो दे रखा है क्या, Ahuja and Barua are partners firm ratio three thousand three is to two ratio में दे रखा है दो पार्टनर का, और they decide to admit Chaudhary into partner, uh, partnership पर one with share which he acquire equally from Ahuja and Barua, जो उन दोनों से इक्वली बराबर बराबर ले रहा है, ठीक है। इसका मतलब सेक्रीफाइसिंग रेशियो पर क्या बनता है, इक्वल, यानी कि वन वन वन। Goodwill के डिस्ट्रीब्यूशन के लिए जरूरत पड़ती है। Goodwill is valued at thirty thousand, goodwill की वैल्यू यहाँ पर थर्टी थाउजेंड है। Chaudhary bring sixty thousand as his goodwill capital, अपने कैपिटल के रूप में वो सिक्सटीन थाउजेंड लेके आ रहा है, but is not in position to bring any amount of goodwill, लेकिन Goodwill लाने की हालत में वो नहीं है। नो Goodwill अकाउंट एग्जिस्ट, पहले से कोई Goodwill, अ, अ, नहीं करता जिसको रिटर्न अप करना है, कुछ भी नहीं है पहले से, हमने न्यू Goodwill कैलकुलेट कर रहा है। अब कह रहा है जो भी कैलकुलेट किया है उसको फुल वैल्यू में रेज करो, यानी कि फुल वैल्यू में बिजनेस में शो करना है, और वो फुल वैल्यू जो आएगा बाद में उसको एसेट साइड में लिखना पड़ेगा। इसके लिए हमें क्या करना है, एक सिंपल सी छोटी सी एंट्री करनी है, ठीक है। कैसे एंट्री करेंगे, सबसे पहले जो सिक्सटी थाउजेंड लेके आ रहा है उसकी एंट्री कर दो। कैसे करेंगे, that is जो पैसा आ रहा है कैश अकाउंट डेबिट, कितना पैसा आ रहा है सिक्सटीन थाउजेंड, किस नाम से जाएगा, चौधरी के नाम पे, to Chaudhary's capital account, here is sixteen thousand. तो लिखेंगे amount of capital brought by Chaudhary, ठीक है। अब क्योंकि हमें Goodwill को फुल्ली रेस करना है तो नॉर्मली क्या किया था, अगर रेस करने वाली बात नहीं होती तो हम थर्टी थाउजेंड में से चौधरी का शेयर ऑफ Goodwill निकालते, चौधरी के करंट अकाउंट को डेबिट करके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में हम ओल्ड पार्टनर में बांट देते, बट यहाँ पर ऐसा नहीं करेंगे। हम करेंगे क्या, जो भी अमाउंट ऑफ Goodwill है हम रेज कराएँगे पूरा फुल अमाउंट से। Goodwill अकाउंट डेबिट कितना है थर्टी थाउजेंड, थर्टी थाउजेंड से ये रेज हो जाएगा, Goodwill अकाउंट बन गया। अब थर्टी थाउजेंड कहाँ जाएगा, ओल्ड पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में, in their old ratio, that is Ahuja's capital account to Barua capital account, Barua's capital account. कैसे, थर्टी थाउजेंड को डिस्ट्रीब्यूट कर दो as their old ratio, and old ratio is three is to two, that means three by five and two by five, two by five, right. ये हो गया। कैलकुलेट करो, फाइव सिक्स थर्टी, तो सिक्स थ्री ज़ा एटीन थाउजेंड, और बरू का मिलेगा सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व थाउजेंड। तो यहाँ पर एंट्री कर दो एटीन थाउजेंड और यहाँ आ जाएगा ट्वेल्व थाउजेंड। तो क्या लिखेंगे, नेशन लिखो Goodwill raise at full value in Old ratio, old ratio में रेस किया गया, राइट। ये क्वेश्चन भी हमारा कंप्लीट हो गया। अगर आपको कहीं कोई डाउट नज़र आ रहा है तो कमेंट बॉक्स आपके डाउट पूछने के लिए ही होता है, जरूर पूछिएगा। Illustration नंबर ट्वेंटी नाइनटीन से थोड़ा सा डिफरेंस है। नाइनटीन में हमें Goodwill रेज करने के लिए कहा गया था, इस क्वेश्चन में ऐसा कोई भी कंडीशन नहीं है। और यहाँ पर यह भी है कि Partner अपना शेयर ऑफ Goodwill नहीं लेके आ रहा है, ऐसे में Partner का करंट अकाउंट रेज करेंगे। कैसे करेंगे, साथ ही साथ यहाँ पर ऑलरेडी अपीयर Goodwill भी दे रखा है, तो उसको किस तरह से एडजस्ट करना है वो भी समझना है, ठीक है। तो पूरे क्वेश्चन पहले देखिए। Here is Ram and Rahim are partners in the firm sharing profit and losses in the ratio of three to two, right. Rahul is admitted in the partnership one third share and he brings 10,000 as capital but not in the position to bring any amount for her his share of goodwill which has been valued at 30,000. 30,000 का शेयर जो है Goodwill है और अपना शेयर लाने में बिल्कुल वो कैपेबल नहीं है। जब वो कैपेबल नहीं है ऐसे में क्या किया जाएगा, हम उसका करंट अकाउंट रेज करेंगे। हमसे कहा गया है जनरल एंट्री करना है अलग-अलग केस में। When there is no goodwill appearing, the goodwill कोई अपीयर नहीं है तब क्या करेंगे। व्हेन 15,000 Goodwill फर्म में अपीयर हो तब क्या करेंगे, और 36,000 अपीयर हो तब क्या करेंगे। तीन अलग-अलग केस है, तो कैसे करेंगे वो देखिए। तो अब हम क्या करेंगे, केस नंबर फर्स्ट, जब नो कोई भी Goodwill अपीयर नहीं है तो हम सिंपल से सबसे पहले एंट्री करेंगे जितना वो पैसा लेके आ रहा है एज ए कैपिटल। कैपिटल लेके क्योंकि Goodwill तो अमाउंट ला नहीं रहा है, Goodwill का अमाउंट कितना होता है, शेयर ऑफ Goodwill निकालो उसका, शेयर ऑफ Goodwill, Goodwill कितना होगा, टोटल Goodwill बिजनेस का रेज, अ, कैलकुलेट किया 30,000, उसमें से उसका शेयर होगा one by three, that means ten thousand. Ten thousand को राम और रहीम में डिस्ट्रीब्यूट करना है, ठीक है ना। तो कितना होना चाहिए, क्योंकि Partner पैसा लाए या ना पा-, ला पा-, लाए तो Partner ओल्ड पार्टनर्स को सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अकॉर्डिंग पैसा मिलेगा ही। कैसे मिलेगा, 10,000 का three by two, that means six thousand, और कितना आ जा रहा है 4,000। अब एंट्री कैसे करेंगे, सबसे पहले जो 10,000 लेके आ रहा है उसकी एंट्री करेंगे, that is cash account debit. कितना कैश लेके आ रहा है, 10,000 ओनली, टू राहुल्स कैपिटल अकाउंट। कितना हो जाएगा ये 10,000। लिखेंगे amount of capital brought by Rahul, right. ये हो गया। अब टेन जो पैसा उसका Goodwill का है वो डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। कैसे करेंगे, क्योंकि पा-, वो सेक्रीफाइसिंग Partner को पैसा मिलना ही चाहिए, तो ये एंट्री करेंगे हम, that is Rahul's current account, Rahul's current account, क्योंकि जब कैश नहीं लेके आएगा तो करंट अकाउंट से पेमेंट काटा जाएगा, दैट इज 10,000, और ये पेमेंट मिलेगा राम को, राम्स कैपिटल अकाउंट, ठीक है ना, कितना है 6,000 टू रहीम्स कैपिटल अकाउंट, Rahim's capital account that is 4000। हो गया क्लियर। अब इसकी नेक्स्ट लिखेंगे, that is share of goodwill credited to old partners capital account, right. ये हो गया हमारा पहला केस। सेकंड केस क्या है वो देखो। सेकंड केस है when the goodwill appear 15,000 in goodwill. Goodwill का अमाउंट 15,000 अपीयर है तो इसको क्या कर दो, रिटर्न अप कर दो, राइट अप कर दो, बुक से हटा दो, क्योंकि ऑलरेडी अपीयर Goodwill है 15,000 अपीयर है। तो यहाँ से क्या पहले एंट्री वही करेंगे बिजनेस में पैसा लाने की, that is bank account debit. Bank account कितना डेबिट हो रहा है, दैट इज 10,000 ब्रिंग कर रहा है टू राहुल्स कैपिटल अकाउंट, कितना हो जाएगा 10,000। लिखेंगे हम अमाउंट ऑफ कैपिटल ब्राउट लेके आया गया, राइट। पहली दूसरी एंट्री सेम वही 10,000 को डिस्ट्रीब्यूट करे, करने की करेंगे तो क्या करेंगे हम, राहुल्स करंट अकाउंट डेबिट कितना हो जाएगा 10,000 टू राम्स कैपिटल अकाउंट, कितना है कैपिटल अकाउंट का, that is 6,000 to Rahim's capital account, कितना है 4,000। ये हो गया सेकंड। अब थर्ड वन में इस 15,000 को राइट अप कर देंगे। कैसे करेंगे राइट अप का, राइट अप करने की एंट्री होती है Goodwill अकाउंट डेबिट कितना 15,000 to Ram's capital account to Rahim's capital account. 15,000 दोनों में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, कितना जाएगा 9,000 और ये हो जाएगा 6,000। ये राइट अप हो गया तो नेक्स्ट लिखेंगे Goodwill रिटर्न अप, Goodwill को हम रिटर्न अप कर देंगे, राइट। क्लियर यहाँ हो गया। अब थर्ड केस की बात करते हैं। थर्ड केस में कितना है 36,000। तो यहाँ पर जो है फर्स्ट एंट्री जो है सेम एज होगी जैसे अभी किया हमने, ठीक ना। सेकेंड एंट्री भी कितनी होगी सेम एज होगी जैसे अभी हमने किया, लेकिन जो थर्ड एंट्री होगी 36,000 रिटर्न अप करेंगे तो इसकी एंट्री क्या करेंगे थर्ड एंट्री में, that is goodwill account debit 36,000। इस Goodwill को दोनों पार्टनरों में डिस्ट्रीब्यूट कर दो, that is Ram's capital account To Rahim's capital account. 36,000 को ओल्ड रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो कितना आ जाएगा, 36,000 मल्टीप्लाई बाई थ्री बाई फाइव एंड टू बाई फाइव। देखो कैलकुलेट करो, फाइव सेवन जा बच्चा वन, फाइव टू जा, थ्री से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो जीरो, थ्री टू जा सिक्स, थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, और टू से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो जीरो, टू टू जा फोर, टू सेवन टू जा फोर्टीन, ये हो गया। That is old goodwill return off. क्योंकि क्वेश्चन में एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कुछ नहीं दे रखा था तो हमने Goodwill को राइट ऑफ कर दिया। अब बा-, बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 21। Here the illustration number 21 is A, B are partners sharing profit and losses equally. Profit sharing ratio equally दे रखा है। They admit C in partnership. The new ratio fixed at four, four, three, two. A, B, C था 2, अब नया Partner हो गया, नया Partner के 4 3। इसका मतलब यहाँ पर हमें सेक्रीफाइसिंग निकालने की जरूरत पड़ेगी to distribute the goodwill amount of C. कैसे करेंगे? C is unable to bring any goodwill but the bring 25,000 as capital. C जो है Goodwill का अमाउंट नहीं लेके आ पा रहा है तो कैपिटल अकाउंट 25,000 लेके आ रहा है। जब Goodwill नहीं लेके आ रहा है इसका मतलब उसका करंट अकाउंट ओपन करेंगे। Goodwill of the firm is valued at 18,000। Firm का Goodwill जो है 18,000 है। 18,000 में हम जो है यहाँ पर सी का शेयर निकालेंगे। सी का शेयर कितना हो जाएगा, 18,000 मल्टीप्लाई बाई कितना हो जाएगा इसका शेयर, टू बाई नाइन, नाइन टू ज़ा एटीन, टू टू ज़ा फोर, यानी कि 4,000 आ जाएगा सी का शेयर ऑफ Goodwill, राइट। अब इस Goodwill को एडजस्ट करने आगे क्या कर रहा है, give the necessary general entry assuming that the partners do not want to, uh, goodwill to appear in the, वो चाहता है कि Goodwill अपीयर ना हो, इसका मतलब राइट अप कर दिया जाएगा और उसकी एंट्री कर देगी कि Goodwill अमाउंट है ही नहीं। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर सबसे पहले सेक्रीफाइसिंग रेशो निकालना पड़ेगा, ठीक है। तो सेक्रीफाइसिंग रेशो निकालेंगे कैसे, here is sacrificing ratio of A and B, right. कैसे निकालेंगे, ए का आ जाएगा, ए का ओल्ड दे रखा है हमारे पास, ए और बी का जो ओल्ड रेशियो है वो है इक्वली, और जो न्यू रेशियो है ए बी एंड सी ये है 4 3 एंड 2 का। तो ए का आ जाएगा one by two minus four by nine, ये कितना हो जाएगा नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन वन ज़ा वन, फोर टू ज़ा एट, दैट इज वन बाई एट्टी। बी का निकालेंगे one by two minus three by nine, कितना हो जाएगा नाइन टू ज़ा एटीन, नाइन वन ज़ा नाइन, थ्री टू ज़ा सिक्स, दैट इज थ्री बाई एटीन। यानी कि सेक्रीफाइसिंग रेशियो है वन इज टू थ्री का। जब सेक्रीफाइसिंग रेशियो वन इज टू थ्री का है, इसका मतलब होता है जो 4000 है वो ए और बी में डिस्ट्रीब्यूट होगा कितना, वन थ्री, यानी कि 1000 एंड 3000 में। ओके, चलिए करते हैं इसको। सबसे पहले एंट्री करेंगे अमाउंट ब्रिंग करने की। अमाउंट कितना ब्रिंग किया जा रहा है, 25,000, दैट इज Cash account debit 25,000 to C's capital account 25,000 लिखेंगे amount of capital brought, amount of capital लेके आया गया, ठीक है। नेक्स्ट एंट्री करेंगे किसकी, इस Goodwill को। Goodwill को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए क्या किया जाएगा, हमें करंट अकाउंट ओपन करेंगे सी का, that is C's current account debit, कितना है Goodwill, 4,000, ठीक है, टू इस कैपिटल में ट्रांसफ़र करेंगे 1,000, टू बीस कैपिटल अकाउंट में ट्रांसफ़र करेंगे 3,000, ठीक है। That is share of goodwill credited to old partners account in one is to three, right. ये क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो जाता है। अगर यहाँ तक आपको किसी तरह का कोई डाउट हो रहा है क्वेश्चन को समझने में, पढ़ने में, वो ज़रूर बताओ। हाँ, हो सकता है मेरी राइटिंग थोड़ी ख़राब है, उसके लिए सॉरी बोलता हूँ, बट एक्सप्लेनेशन अगर समझ में आता तो ज़रूर बोलिएगा, कोई डाउट है तो ज़रूर लिखिएगा। Thank you and bye.